दोस्तों, बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध अभिनेता धर्मेन्द्र साहब साल 1985 में फिल्म करिश्मा कुदरत का कर रहे थे। इस फिल्म की शूटिंग एक गांव में हो रही थी और इस फिल्म में mithun chakravarti, रति अग्निहोत्री समेत shakti kapoor और junior mehmud भी थे। और इंडिया आस्क से बात करते हुए junior mehmud साहब ने इस फिल्म की शूटिंग का एक किस्सा बताया था। junior mehmud साहब ने बताया था कि फिल्म यूनिट के सभी मेंबर होटल में थे, तभी होटल को गांव वालों ने घेर लिया था। और junior mehmud साहब का कहना था कि करीब 200 लोग हथियार के साथ गुस्से में होटल में आए और सभी टूरिस्ट को मारने पर आमदा थे। असल में गांव की किसी लड़की को होटल में रहने वाले किसी टूरिस्ट ने छेड़ दिया था और इसे नाराज़ लोग हर टूरिस्ट को मारने पर आमदा थे। और junior mehmud साहब ने बताया कि धर्मेन्द्र साहब को जब ये बात पता चली तो वह तुरंत कमरे से बाहर आए और गांव वालों के बीच जाकर उन्हें समझाने लगे। junior mehmud साहब ने बताया कि भीड़ को देखकर हर कोई दुबक गया था, लेकिन धर्मेन्द्र साहब अकेले वहां गए और लोगों को कहा कि अगर उनकी फिल्म यूनिट ने कुछ ऐसा किया है तो वह खुद उनका साथ देंगे और सज़ा दिलाएंगे। गांव वालों को बहुत ही शांत तरीके से धर्मेन्द्र साहब ने काबू में किया और मामला शांत किया। junior mehmud साहब का कहना था कि गांव वाले धर्मेन्द्र को पहचानते भी नहीं थे। ऐसे में यह भी नहीं था कि गांव वाले धर्मेन्द्र को देखकर शांत हो गए थे। junior mehmud साहब ने बताया था कि धर्मेन्द्र की सूझबूझ से मामला ठंडा हुआ था। तो दोस्तों, आप लोगों को ये बहुत ही मज़ेदार किस्सा जो है वो कैसा लगा एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यूँ तो और धर्मेन्द्र साहब से जुड़ी ऐसी किस्सा और जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।